बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। खबर पटना से है। सूबे में बिगड़ती विधि व्यवस्था को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव ने निशाना साधते हुए मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। पत्र में तेजस्वी यादव ने लिखा है कि बिहार में कुछ दिनों से लूट, डकैती, हत्या और बलात्कार जैसी घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि हुई है। केंद्र के आंकड़े भी यही कहते हैं। बड़ी घटनाएं सुर्खियां तो बनती हैं, लेकिन जिला मुख्यालयों और पंचायतों में न जाने कितने अनगिनत अपराध होते हैं जिसकी चर्चा तक नहीं होती। दुर्भाग्यपूर्ण है कि आप जितना ऊर्जा पुराना इतिहास खंगालने में लगाते हैं, उतना विधि व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त करने में लगाते तो इसका सकारात्मक परिणाम निकलता। इसलिए आप अपनी संवैधानिक जिम्मेवारियों से भाग नहीं सकते। आप अच्छे अधिकारियों को लगाइए ताकि बेहतर परिणाम आए। आम से लेकर जनप्रतिनिधि तक की बात अधिकारी नहीं सुन रहे। तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को थर्ड ग्रेड की पार्टी का नेता तक करार दिया और लिखा है कि नीतीश कुमार जबरन मुख्यमंत्री बने हैं। इतना ही नहीं, तेजस्वी यादव ने सरकार को अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि एक महीना में अपराध कंट्रोल नहीं हुआ तो विपक्ष के विधायक दिल्ली कूच करेंगे, राष्ट्रपति से मिलकर सरकार की शिकायत करेंगे। रुपेश हत्याकांड में अब तक कोई ठोस चीज सामने नहीं आई है। क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जिम्मेवारी नहीं बनती कि वो सवालों के जवाब दें? मुख्यमंत्री की बौखलाहट बता रही है कि वो थके हुए हैं। तेजस्वी यादव के आरोपों पर पलटवार करते हुए जदयू ने आरोपों को सिरे से नकार दिया है। पूर्व मंत्री जयकुमार सिंह ने कहा है कि सरकार पूरी तरह से मुस्तैद है और अपराध पर नियंत्रण प्राथमिकता है। सरकार काम कर रही है, इसलिए विपक्ष को सब्र रखना चाहिए। अगर सरकार की ओर से कमी हो तो जरूर बताएं, न कि जनता को गुमराह करें। अपराध नियंत्रण पर सरकार किसी तरह का समझौता नहीं कर सकती। वहीं तेजस्वी यादव के दिल्ली मार्च के बयान पर भाजपा नेता नवल किशोर यादव ने कहा कि वो कहीं भी मार्च कर ले, कुछ होने वाला नहीं है। मुख्यमंत्री बेबस नहीं है, बल्कि जनता के वोट से मुख्यमंत्री बने हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री बनने के लिए इकबाल चाहिए जो नीतीश कुमार के पास है। तेजस्वी यादव तो अक्सर दिल्ली रहते हैं, उन्हें दिल्ली जाने का बहाना मिलना चाहिए।